सभी को नमस्ते। Swami Vivekananda Yoga Trust channel में आप सभी का स्वागत है। आज आपके सामने मैं Neelesh Kachwal, हिंदी अध्यापक, जिला परिषद सेकेंडरी पाठशाला द्वारका, मंडल दंडेपल्ली उपस्थित हूँ। आज हमारा जो कार्यक्रम है उसका मुख्य उद्देश्य है हमारा जो अहिंदी क्षेत्र है, Telangana, आंध्र प्रदेश, जो भी अहिंदी क्षेत्र है उसमें जो स्कूलों में बच्चे पढ़ते हैं या जो भी जन लोग हैं उन सभी को सरल तरीके से सहज रूप से हिंदी कैसे उनको बोलना आना, पढ़ना लिखना आना। तो हम किसी भी भाषा को जब तक सहज रूप में उसके प्रकृति के रूप में हम नहीं सीखते हैं तब तक हम क्या है उस भाषा भाषा को सही रूप से समझ नहीं सकते, उसे उपयोग नहीं कर सकते। तो आज इस प्रथम प्रयास में मैं आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ कि किसी भी भाषा को सीखने के लिए सबसे पहले हमें क्या-क्या करना चाहिए। सहजता से हमें तो सबसे पहले नियम है सहजता से सीखना चाहिए। चाहे आप हिंदी सीखिए, तेलुगु सीखिए, अंग्रेजी सीखिए, संस्कृत सीखिए, जो भी भाषा में आपकी रुचि है या जो भी आपकी आवश्यकता है सीखने की, उस भाषा को आप सहज रूप में सीखिए। तो हिंदी भाषा को भी हम सहज रूप में सीखने के लिए प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले किसी भी भाषा का जो मूल सूत्र है वह है सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। यानी भाषा को सीखने के लिए आपके चार मुख्य आपके वो पिलर समझ लिए, उसे आप सीखने के जो अध्याय हैं वह है सुनना। तो सबसे पहले सुनना, Listening, उसके बाद में बोलना, उसके बाद में पढ़ना, उसके बाद में लिखना। इस रूप में हमें भाषा को सीखना चाहिए। जब हम इस रूप से भाषा को सीखते हैं तो जीवन पर्यंत हमारे से वो भाषा अपने आप, हम भाषा से नहीं, भाषा हमसे जुड़कर रहती है और हम भाषा से इस तरह जुड़ जाते हैं कि कभी उससे फिर अलग ही नहीं होते। परंतु यथार्थ में होता क्या है, स्कूलों में बच्चे सिर्फ पढ़ना लिखना सीखते हैं। वो पढ़ना लिखना कब तक सीखेंगे? जब तक वह उसके मतलब टच में रहेंगे, साथ में रहेंगे, तभी तक सीखेंगे। అంటే పిల్లలు మీ అందరికీ చెప్పే మనవి ఏంటి అంటే భాషని మనము సహజంగానే నేర్చుకోవాలి. సబ్సే పహలే వినడం, తర్వాత మాట్లాడడం, తర్వాత చదవడం, తర్వాత రాయడం. ఈ క్రమ పద్ధతిలోనే మనం భాషని మనం నేర్చుకోవాలి. ఇప్పుడు హిందీ భాషని కూడా మనం ఏ పద్ధతిలో మనం నేర్చుకుంటున్నాము, దాంతో ఉన్న లాభాలు ఏంటి, మీకు ఎలా దాన్ని సహజంగా సులభంగా మీరు దాన్ని యూజ్ చేయొచ్చు, దాని గురించి నేను మాట్లాడతా. तो सबसे पहले है सुनना।
अब सुनना यानी వినడం కరెక్టే, కానీ सुनना का अर्थ हम थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। सुनना यानी सुनकर समझना। आप हिंदी को पहले सबसे ज़्यादा सीखिए, इनपुट लीजिए अंदर में। जब तक आप हिंदी के वातावरण में नहीं रहेंगे, हिंदी के साथ में नहीं रहेंगे, तब तक आप हिंदी को बोलना आप नहीं सीखते। आप बट्टी मार सकते हैं लेकिन वो आप भूल जाएंगे। लेकिन जब आप ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी सीखेंगे तो एक प्रश्न आता, సార్ మాది మొత్తం నాన్ హిందీ ఏరియా, अहिंदी क्षेत्र है, हम हिंदी कैसे सुनना? तो ఈ రోజు టెక్నిక్స్ ఇంతగానో మనకు ఉన్నది అంటే ఎక్కడైనా ఏ మన ప్రపంచంలో ఏ మూల ఉన్నా కూడా ఏ భాష అయినా మనము వినొచ్చు. तो आपको बहुत से हिंदी के टीवी के अंदर जो यानी ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे फ़ोन नेटवर्क प्रॉब्लम रह सकता, टीवी हर कहीं है। DD Bharati, DD Doordarshan channel, national channel, geographic channel, Hindi के कार्टून शोज जैसे टॉम एंड जेरी है, छोटा भीम है, और भी बहुत से जो हिंदी कार्टून नेटवर्क्स हैं बच्चों के लिए, वो बड़ों के लिए डीडी नेशनल चैनल्स या हिंदी के जो चैनल्स हैं, जी सिनेमा है, जो भी कुछ है, वो सब हमें क्या करना है, सुनना है। जितना आप सहजता से हिंदी सुनेंगे तो आपको सबसे पहले మొట్టమొదటి మీరు వచ్చే ప్రాబ్లం ఫేస్ చేస్తే ఏం చేస్తారంటే, మీరు ఏం విన్నా సార్ మాకు ఏం అర్థం కాలేదు, ముझे కుछ సమజ్ మే నహీ ఆయా. మొదటి రోజు ఇదే పరిస్థితి ఉంటది, దాన్ని మీరు యాక్సెప్ట్ చేయాలి, నేను కూడా యాక్సెప్ట్ చేస్తా. ఫస్ట్ డే మనం ఎంత విన్నా ఏమి అర్థం కాదు, కానీ మనం అదే వాతావరణంలో ఉంటే, ఎందుకంటే మనం కేవలం వింటలేం, ఆ కార్టూన్ నెట్వర్క్ని, వాళ్ళ హావభావాల్ని, ఆ యొక్క పరిస్థితిని, ఆ సిచ్యుయేషన్ని, రోజు జరిగే న్యూస్ని, సమాచారాన్ని మనం అందరం తెలిసే ఉంటే దాదాపు మనకు దాంతో మనకు కొంచెం అర్థమవుతాయి. ఈయన ఇవాళ ఏదైనా దేశ అభివృద్ధి కోసం మాట్లాడుతాండు, ఈ కార్టూన్ నెట్వర్క్లో వాళ్ళు కొంచెం గేమ్ ఆడుతున్నారు, ఇక క్రికెట్ కామెంటరీ గురించి మనం వింటున్నాము, ఇక్కడ ఫోర్ కొట్టినంటే చార్ రన్ అనే వచ్చింది. అంటే ధీరే ధీరే సే హమారా మన్ జబ్ ఉస్మే లగ్ జాతా హై तो మనకు twenty percent, thirty percent, fifty, sixty, seventy ఇట్లా మనకు అది అర్థం అవ్వడం స్టార్ట్ అయిపోతుంది. ఎప్పుడైతే మనం అదే వాతావరణంలో ఉండి ఆ లిజనింగ్ అనే ఒక మన కెపాసిటీని పెంచుకుంటూ పోతాం, రోజు ఒక పదిహేను నిమిషాలు విన్నాం మొదటి రోజు, సెకండ్ డే ఒక అర్ధ గంట విన్నాము, మళ్ళీ కొంచెం అది టచ్లో ఉన్నాము, మన ఫ్రెండ్ సర్కిల్ తోటి హిందీ మాట్లాడే వాళ్ళతోటి మనం విన్నాము. तो जैसे जैसे हम हिंदी में सुनते जाते हैं, हमें क्या है बोलने की उत्सुकता మన ఆటోమేటిక్గా మీరు అనుకోకుండా కూడా మీరు తెలుగు మాట్లాడుకున్నా కూడా మీ మాటలు మళ్ళీ హిందీ వచ్చేస్తది. ఏది మీరు వింటూ ఉంటారు అదే మళ్ళీ మీతోటి బయట రావడానికి మీరు కూడా ఇంట్రెస్ట్ పడతారు, అబ్బా నాకు వచ్చింది అని సంతోషంతో మాట్లాడే ప్రయత్నంలో ఉంటారు. ఇది భాష ఒక సహజ సూత్రము. ये भाषा का क्या है, सहज सूत्र है। आप जितना ज़्यादा हिंदी को सुनते जाएंगे सुनते जाएंगे उतनी हिंदी अच्छी आप बोलने का आपको अवसर भी प्राप्त होगा और आप बोलने के में सफल होंगे। यदि आप कुछ भी नहीं सुनेंगे तो आप बोलने के लिए आप बहुत झिझक, एक डर, एक तरह से आप में एक गिल्टी या शर्म टाइप में आप फील होंगे, लेकिन जितना जब सुनते जाएंगे तो अपने आप झिझक जो है वो बाहर निकल जाएंगी। हिंदी में एक कोटेशन है, अच्छा श्रोता अच्छा वक्ता बन सकता है। जितना ज़्यादा आप हिंदी को सुनते जाएंगे उतनी अच्छी हिंदी आप बोलते जाएंगे। लेकिन हम करते क्या है, सुनना बोलना बिल्कुल भी नहीं करते, सीधा बुक लेके पढ़ने की लिखने की प्रयत्न करते हैं। वही हमारा क्या है, गलत तरीका है। पहले हमें पहला महीना, दो महीना, तीन महीने जितना ज़्यादा हो सके हिंदी सिर्फ सुनना है, सुनने के बाद में बोलना है। अब दूसरा थोड़ा हम आगे बढ़ाएंगे। हम सर एक हफ्ता हिंदी सीखे, सुने, एक सप्ताह तक सात दिन, दस दिन, आठ दिन हिंदी हम सुने। अब हिंदी बोल रहे हैं, हमें बहुत से शब्द तेलुगु के ही आते, हमारे हमारे क्षेत्र हैं तेलुगु भाषी क्षेत्र है, तो उसे हम कैसे, तो उसके लिए भी मेरा सुझाव क्या है, पहले बार में जब हिंदी सीखते हैं तो पूरी सेम एक अच्छा हिंदी भाषी क्षेत्र के वैसा हिंदी कोई भी नहीं बोल सकता। बच्चा पैदा होते ही बोलना नहीं सीखता, एक एक शब्द बोलता है, छोटे छोटे वाक्य बोलता है। धीरे धीरे हम भाषा भी, हमारी खुद की मातृभाषा भी हम वैसे ही सीखते हैं। हमारे मम्मी पिताजी या हमारे भाई बहन हमें शुरू में एक एक शब्द मम्मा पप्पा पानी आओ जाओ ऐसे हमें शब्द बताते हैं। हम सुनकर सुन के भावों को देखकर ग्रहण करते हैं, उसी प्रकार से धीरे धीरे सीखते हैं। जब हमारी मातृभाषा सीखने के लिए हम दो तीन साल लगा देते हैं बोलने करने के लिए, तो ये तो दूसरी भाषा है जिससे हमारा संपर्क कम है, जिससे हमारा साथ बहुत कम है, तो थोड़ा समय लगेगा, थोड़ा हमें सहन शक्ति लगाना चाहिए। तो हमें करना क्या है, కొన్ని పదాలు స్టార్టింగ్ మీరు హిందీ మాట్లాడడం మొదలుపెట్టినప్పుడు మీ వాక్యంలో రెండు మూడు తెలుగు పదాలు సహజంగానే రావచ్చు. ఇప్పుడు సపోజ్ మై పేడ్ పర్ చడతా హూँ హిందీలో వాక్యం ఉన్నది, నేను మై పేడ్ పర్ ఎక్కుతున్నాను అని అంటారు. కామ అది తప్పు ఏమీ కాదు. మనం నేర్చుకునేటప్పుడు కొన్ని తెలుగు పదాలని మనం యూజ్ చేస్తాం సహజంగానే, तो उसमें कोई गलत नहीं है। लेकिन आप हिंदी बोलने का प्रयास छोड़ना नहीं है। హిందీ మాట్లాడే మీ యొక్క ఇంట్రెస్ట్ని మీరు బస్సులో వదలొద్దు. हम बात करते जाना है, बात करते जाना है। जैसे जैसे आप बात करेंगे, पहले आप हिंदी के 50% शब्द यूज़ कर रहे, तेलुगु के 50% शब्द यूज़ कर रहे। जैसे जैसे सुनेंगे ज़्यादा बोलते जाएंगे, सुनेंगे बोलते जाएंगे, तो ये जो रेशियो है अपने आप कम होते जाएगा। हिंदी 50 से 55, 60, 70, 80, 90 तक चले जाएगा। और एक समय ऐसा भी आएगा आप शुद्ध हिंदी अच्छे उच्चारण के साथ में अपने जो भाव हैं, दिल के भाव हैं, लोगों के सामने प्रस्तुत कर सकेंगे। तो सभी छठवीं से दसवीं के बच्चे और बाहर जो भी हिंदी सीखना चाहते हैं, इच्छुक है, जिन्हें हिंदी बात करने का चाव है या चाहते हैं हमें हिंदी की ज़रूरत है साहब, हम कहीं बाहर जाते हैं, यहाँ से महाराष्ट्र जाते हैं, उत्तर प्रदेश जाते हैं या दिल्ली या कहीं भी कश्मीर घूमने जाते हैं, हिंदी नहीं आने से हमें बहुत परेशानी होती है और ड्राइवर को समझ में नहीं आता। तो वैसे बहुत से हैं, हमारे भारत के यहाँ विविध भाषी देश हैं, सभी भाषाओं का अपना अपना महत्व है। हमें हिंदी सीखने पर हम पूरे भारत में कहीं भी जा सकते हैं। ये हिंदी सबके लिए आवश्यक है, इसीलिए हमें क्या करना है, धीरे धीरे हिंदी सीखते जाना है। और हमें क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी शब्दों को पहले सुनना है। जैसे अब एक शब्द है, हमें शब्द आया पिताजी। अब पिताजी से हमें क्या है, मेरे पिताजी अफसर हैं, मेरे पिताजी अध्यापक हैं, मेरे पिताजी इंजीनियर हैं, मेरे पिताजी डॉक्टर हैं। यानी यहाँ पर क्या है, इंजीनियर, डॉक्टर, ఆఫీసర్ని అఫసర్ హిందీలో ఇవన్నీ ఇంగ్లీష్ పదాలు, హిందీలో యాజ్ ఇట్ ఈస్గా ఉన్నది. ఆ పదాల్ని మనం ఒక పితాజీతో లింక్ చేసి మనం ఫోర్ ఫైవ్ వాక్యాలు చెప్పడం ప్రయత్నం చేసినాము. సేమ్ అట్లా ఏదైనా క్వశ్చన్ ఏమిటి హిందీ में क्या, तुम्हारे घर में क्या बनाए, तुम्हारे जेब में क्या है, पिताजी क्या काम करते हैं, हम क्या क्या काम कर सकते हैं। అంటే इसला एक शब्द से हमें क्या है, तीन चार पांच वाक्य बनाना प्रयास करना चाहिए। सुनना और बोलना, साथ में थोड़ा अभ्यास, प्रयास, ये क्या है, किसी भी चीज़ में आगे से आगे बढ़ने के लिए हमें ज़रूरी है। हमारा सतत प्रयत्न यही रहना चाहिए कि हम हिंदी ज़्यादा से ज़्यादा सरल, सहज, सुलभ पद्धति में सीख सकें।